हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग, मैं आपकी फ्रेंड संगीता, संगीता आज इमिनिटी गार्डन में आपका स्वागत करती हूँ, लेकिन आज मैं आपको गार्डन या पेट पदों के बारे में कुछ नहीं बताऊंगी, आपको मेरी आवाज से भी लग रहा होगा कोई डल डल है, बिल्कुल, मैंने बहुत दिन से वीडियो भी नहीं डाला है, दो-तिन वीक हो गए, कोई वीडियो नहीं डाला, क्योंकि मुझे कोरोना हो गया था, मैं कोविड-19 पॉजिटिव आ गई, और फिर एक बार तो मैं घबरा गई थी, अब आज पूरे 11 दिन हो हो गए हैं, तो मैं आज पहली बार थोड़ा सा बाहर आई हूँ, अपने इस चोटे से नने जिम हमान के साथ, क्योंकि ये भी मुझे वहीं आईसोलेशन रूम में मेरे बिटे ने गिफ्ट के तौर भिला के दे दिया, गिफ्ट क्या कहें दोस्तों, इसकी वी एक अलग दा है। यह अपने ममी के पास इतार में देखती थी कि इसकी ममी ने जो भॉसला बना रहा था मेरे यहां पे जो गार्डन में में बेल लगी है ना ट्रंपेट वाइन और चमीली की बेल है, और दोनों जहां पर जहां पर एक प्लर है वहां पे उसने प्यारा सा बहसला बनाया और उस घोसले के अंदर यह तीन बच्चे थे, तो उसने मेरे सामने घोसला बनाया था पंदरा दिन में, और फिर उन बच्चों को पाल भी रही थी, तानावना किलाती थी, मैं देखती थी, कि कीडे, मकोडे, कुछ लाला कि उनको किलाया करती थी, फिर अचानक मुझे कोरोन हो गया और मैं 11 दिन तो अब आज होई गये हैं, तो उस दोरान ही यह हुआ कि उसने अपने दो बच्चों को तो उड़ना, क्योंकि उड़ने लाइक तो हो गये हैं, 15-20 दिन से तो मैं ही देख रही थी, कि वो अपने बच्चों को कुछ ना कुछ खिला रही थी, और उन्ह ले जाएगी, लेकिन ये एक रह गया, इसकी वज़े ये हुई कि मैं आपको बताओं, देखे, मैंने इसका ये गोसला ऐसा ही बना रखा अभी क्योंकि मेरे पास महाँ जगे नहीं थी, ये जो इसने, चिडिया ने जो गोसला बनाया था, उसका एक ऐसा धागा था, और ऐस तीखा धागा इसकी गर्दन में फसावा था, दोस्तों, जो निकल नहीं पा रहा था, और इस वज़े से ये अपनी मा के साथ उड़ नहीं सका, तो मैंने फिर इसे अपने पास लाने के लिए का, क्योंकि मेरे बेटे ने देख लिया, कि ममा वो दोनों बच्चे तो उड़ बाहरा नहीं सकती थी, उसने देखा, तो उसने मुझे बताया, तो मैंने का वई ठीक है, आप मुझे इदर ला के दे दो, उसने वो घोस्ला उतार के और मुझे अंदर ला के दे दिया, और उसे समझनी आया, उसको जो भी एक ट्रे पड़ी थी, ये देखे, वो टूटी व इसके अंदर जो धागे है वो अब ये बड़ा हो गया तो इसकी गर्दन में ऐसे फस जाते हैं इसको मैंने निकाला इसकी धागे को गर्दन में जो फसावा था पिर इसे मैंने मेरे पास और कुछ नहीं था तो ये दो मास्क पड़े थे जिनकी साइड के कान पर लगाने वाल इसके लिए लगा दी इसके बस अभी तो मैं यही कर सकती थी और फिर मैं इसे चिक पी और इस तरह की चीज़ें क्योंकि वहां और मैं कुछ कर नहीं सकती थी उस रूम में तो मेरे बेटे को कहती कि इसके लिए कुछ मुझे ऐसी चीज दो जो मैं इसे खिला सकूँ तो पह मैंने इसे 1-2 दिन बाद चिक पी वगएर है मैंने कीवी खाई तो इसको थोड़ा सा कीवी खिला दिया पपीता खाया तो पपीता खिला दिया और बहुत ही प्यार है बहुत है चरा सी चावाज होती है तो यह एसे मूझ खोल खोलू के बाते करने लगता अब मैं इसे खिल जा रखा है थोड़ा सा टोस्ट को गिगो के खिला दिया जो मेरे पास उस वक्त अवलेबल था उस रूम में मेरे पास और कोई चीज ज्यादा हो नहीं सकती आज मैं बाहर आई हूँ अब तो यह मैं थोड़ा इसे उड़ना भी सिखा रही है अब देखी पंक खोलने लग गय कि फोर्टीन डेज बाद तो गरम पानी वानी करके इसके थोड़ा से साफ करके और फिर इसे उड़ना सिखांगे अभी मैं इसे छोड़ने ही सकती इसलिए कि इसकी ममा भी वापस नहीं आई इसको लेने के लिए और बाहर छोड़ने पर हमारे यहां पर बिल्लियां बहुत आती है तो वो इसे खा जाएंगी तो ऐसा तो मैं कर नहीं सकती और दोस्तों किसी को बचाने का जो सुख होता है ना वाकई में क्योंकि जब आप खुद ऐसी इस्तती से निकल रहे हों कि आपको भी लगे कि आप जीवन और मौत के बीच में जूल रहे हैं उस वक्त आपको भी मौका मिले किसी और को ऐसी इस्तती से निकालने का तो यकीन मानिए बहुत ही अच्छा लगता है बोलते बोलते मेरा सांस फूल रहा है क्योंकि फेफ़णों पे इसका वाकई में बहुत असर पड़ता है प्लीज आप लोग ध्यान रखिए मुझे कैसे हुआ मुझे उसके बाद अब भी मेरे बेटे को भी आ गया है पर चलिए उसके उपर तो मैं आप लोग कहेंगे तो अपनी पूरी स्टोरी शेयर करूंगी पर अभी तो बस मैं यही की छोटे से इस चीची को बचाने की जो पूरी स्टोरी थी वो आपको बता ली थी कि ये दिन मेरे थो इसे खाना किलाती हूं एकदम मा की करें इसे पालती हूं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और यह भी बहुत खुश है अब मैं इसे अंदर ले जा रही हूं क्योंकि इससे ज्यादा बाहर आने की मुझे भी जैज़त नहीं और काफी हवा चल रही है मैं आज पहली बा देखिए और मैं इसे ऐसे थोड़ा सा हाथ से भी खिला देती हूं कभी-कभी और कभी थोड़ा सा इस छोटी सी चम्मत से भी खिला देती हूं यह देखिए इस तरीके से यह खाल लिता है और यह इसकी जगह है जहां पर मैंने इसे रख रखा है क्या करूँ हो मेरे पास कोई जगह ने थी चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसे ही जिंदगी बचाते रहिए खुशियां बाटते रहिए सेफ रहिए इसके सेफ रहिए प्लीज अपना ध्यान रखिए और दूसरे प अश्यू पवशियों का भी